आप सभी को हम दोनों भाईयों के तरह से इदू लादा बहुत बुबाराइद मतलब एक बकरे में तीन हिसा लगता है एक गरीबों को पूरा बाटना रहता है एक रिष्टेदारों के बकरीद में सिर्फ हम लोग जानवर का कुर्बानी नहीं करें बकरा का खुम गिरने से पहले ही अलाद आपके कुर्बानी को कबूल कर ले या रभुलारमीन हम सारे लोगों के कुर्बानी को कबूल फर्मा वक्रीद मुबाराइद वक्रीद पार्टी चरिए लाए है मुहम्मद मेरा दिल तो सीना अली मेरे जीने कबाहित करीना अली हलो फैमली विलकम बेक तो मै यूटिब चैनल इसमी तारिक साफ उल्ला और इस माइ ब्रो खालिद साफ उल्ला तो कैसे हैं आप लोग जैसे कि आपको पता है आज है एदुल अधा यानि बक्रीद जी और एक चीज़ का ध्यान रखना हमें कि हमें सिर्फ जानुवर के कुरवानी नहीं करना है तारिक हम लोग को अपने अंदर जो हमारे अंदर जिद है अहिंकार है गुस्सा है और दूसरों के पड़ती जो बदगुमानी है लालच है सब उसके साथ सद जो भी हमारे अंदर बुरी आदते हैं उन सब को आज की दिन हम लोग कर देना है अपने जो सबूसरों सब्सक्राइा हैं जन सबुद को परे में खुद एक रिंवर्य द्रे मारे अचेही चुछ आप वन सबते लेडिर हुस्चा आदा है सारे बारह 13 kg निकलाता है उसमें बाई तीन हिस्सा लग जाता है मतलब एक बकरे में तीन हिस्सा लगता है एक गरीबो को पुडा बाटने रहता है एक रिष्टेदारों जहाँ पर आपके family member जो है रिष्टेदार है वहाँ पर कुर्बानी जितके घर नहीं हुआ है उन लोग को भीया जाता है और तीश्रा जो है अपने अपने लिए अपने फैमिली के लिए रखा जाता है यह बहुत ही जरूरी चीज है यह जानना कुर्बानी करना है तो ऐसा नहीं है कि सारा गोश्ट खुदी खाना है बहुत सारे लोग भाई लोग ऐसा करते हैं कि गोश्ट जो है वो हिस्सा लगाते नहीं है, मतलब जो बात में आते हैं, आप एक चीज़ का ध्यान रखो, कि जब भी कुरुवानी करो, तो बरावर हिस्सा लगाओ, अपने पास कम रखिए, भले ही दूसरों को जा दे दिजिए, अगर आप कुरुवानी कर रहे हैं, तो आपको अतना दिया है, आपको अतनी हैसियत है तभी कर रहे हैं, बहुत लोग पूरे साल गोस्त नहीं खा पाते हैं, खर्सी का गोस्त इतना महंगा है, पूरे साल लोग नहीं खा पाते हैं, उनका हख पहले है, आपके बगल के जो भी हैं, सबसे पदे उनका हख है, आपके अगल बगल में किष्ग गरी के किसको अलग अलगी है मैंने पूरा तराजे से आज तौला है और पूरा इस चीज का ध्यान रखा है कि उसमें हमारे पास कम हो जा है बाकी जो गरीबो के लिए हिस्सा है उसको मैंने थोड़ा जादा ही रखा है यह जो हख है भाइजन यह तो गरीबो का ही हख है वक्रिट पार्टी करिदा है परसान सब को सर्व कर रहा है आये आये अम लोग के पीछे तो आये अच्छा दे के आएगा बहुत मेरस किया अरे इसका भी आएगा इसका भी आना चाहिए आरिया सार वह तेस्ट था बहुत अच्छा मजा यह जाता है क्या दतनिव जी बढ़ी है बहुत अच्छा अगराम खुष है दाम आई जी यह वलिया नितेजी तेस्ट था पहत्री वरतान पेक सुबा से बेकारा मेहनत कर रहा है यह मेरा पेट तो भड़ा हुआ है लेकि हम फिर भी यहां के साके जेक्से कैसा बनाया है एक नंबर बनाया है सबासी ते दीजे सबासी ते दीजे अब रजा तो है ने क्या कर्या क्या कर रहा है इसलिए मौंटन ड्यू पता है क्यों क्योंकि डर के आगे जीत था कुछ हमारे फैमिली को बता दे कि इसकी सुरुवात कैसे हुई लोग क्यों मनाते हैं इदल अधा जो है मैं एकदम पॉइंट टूइंट तो चाहिद नहीं बता पाऊंगा क्योंकि मैं इस्लामी के स्कॉलर हूं नहीं तो कुछ अगर गलती होई तो माफी चाहूंगा तो जहां तक मैं जानता हूं कि हमारे जो नभी थे इब Barahim A.s उनको खाब नआया कि अपने सबसे कीमती चीज को आप कुरबान करो उनकी सबसे कीमती चीज उनके बेटे थैं जिनका नाम कough Ismail A.S उनको लेखे गए वो पो ले चलो आप एकाम किदीए, मेरा हाथ दोनों, बान दीजिए, पैर बान दीजिए, ताकि हम छटपताये नहीं और उन्होंने बोला, आप आख अपना पट्टी बान दीजिए, नहीं तो आप देखिएगा तो आप बाप है, बापका भी तो जैसे मां काम्मटा होता है बाप का भी बहुत लगा होता है अपने बच्चों के, तो आज के जमाने में बच्चे बाप का नहीं सुनते हैं, बच्चों का नहीं सुनता है, अजी भी महाल चल रहा है अभी तो, तो उस समय कैसी तर्भियत थी इसमाईल अलेहिसलाम की, फुशी फुशी अल्लाह के राप पुर्बान होने के लिए तैयार हो गया और इबराहिम अलाईसलाम जब चाकु चला रहा थे चाकु नहीं चला तो फिर उनने चाकु टेस किया आग पट्टी वा दी और अल्ला का नाम लिए और जब कर दिया और बहुत तो चोचो क्या मंजर होगा या अल्ला और उसके बाद जब उन्होंने पट्टी खोला तो देखा कि इसमाईल अल्लाम बगल में ठरेया और उसके जगवा पर दुम्बा वहाँ पर दुम्बा भेर तो भेर वहाँ पर उनके जगवा पर पुरवान हो गया ता तो उन्होंने उसी वक्त दो रिकात नमाद परी जो कि हम लोग इद हमारा बगला की नमाज तो यह व्लाजा में पड़ते हैं तो यह जो पेस्टिवल है हमारा पकरीद यह सेक्रिपाइस का फेस्टिवल है गरीबो हो दोनों हीद हो यह बगली अपने से पहले गरीब का हदा करना है अगर उस लायक है तो आप बिलकुल गरीबो वेड़ी दे जो भी कीज है और तब से ही ये चला आ रहा है ये ट्रैडिशन फॉलो हो रहा है और हमने भी आज कुरबानी की और ऐसा बोला जाता है कि कुरबानी में ना अल्लात अला के पास गोस्ट पहुंचता है ना बकरे या जो भी जानवर आप कर रहा है उसका गोस्ट पहुंचेगा पहुंचेगी आपकी नियत नियत में थोड़ा भी आपका 19-20 नहीं होना चाहिए जैसा तारीक ने बताए इकोल थ्री पार्ट में डिवाइड करना है जो भी आए और उसको एक हिस्सा सबसे पहले गरीबों का हक है उसके बाद जो आपके ऐसे रिस्केदार है इंके हर कुर यही आपकी खुर्बानी को कबूल कर लेते हैं यह बात है तो यह इबराहिमन इसलाम के दोर से चला रहा है